हेलो दोस्तों, आज है 19 जुलाई 2022 और 19 जुलाई 2022 से जितने भी haryana current affair के क्वेश्चन बनते हैं हम सब इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ पिछली और पुरानी haryana current affair का रिवीजन करेंगे और हर क्वेश्चन के बारे में इंपॉर्टेंट और एक्स्ट्रा फैक्ट पढ़ेंगे विद haryana gk. और लास्ट में आपके लिए haryana gk का टेस्ट भी आप उसे देखकर जरूर देखें। और आप इस करंट अफेयर की Pdf फाइल को डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, उसे ज्वाइन करके वहां से भी इस Pdf फाइल को ले सकते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा की किस महिला को पंजाब राव देशमुख उत्कृष्ट महिला वैज्ञानिक पुरस्कार मिला है? तो यह पुरस्कार मिला दोस्तों ऑप्शन सी सुशीला मान को यह पुरस्कार दिया गया है। अब जान लेते इसके बारे में। हिसार की लवास यूनिवर्सिटी में पशु जैव प्रौद्योगिकी विभाग के अध्यक्ष और वैज्ञानिक डॉक्टर सुशीला मान को भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद द्वारा पंजाब राव देशमुख उत्कृष्ट महिला वैज्ञानिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और दोस्तों इस डॉक्टर सुशीला मान को हाल ही में 2020 के लिए हरियाणा सरकार द्वारा हरियाणा विज्ञान रत्न अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। अब दोस्तों जिक्र हुआ था अवार्ड का और विज्ञान का, तो इनसे मिलते जुलते कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट पढ़ लेते हैं। हाल ही में हरियाणा के राज्यपाल ने 28 फरवरी 2022 को विज्ञान दिवस पर 11 वैज्ञानिकों को पुरस्कार दिया था। अब उनके बारे में जान लेते हैं। बात करें दोस्तों हरियाणा युवा विज्ञान रत्न पुरस्कार की, तो 2019 के लिए मिला था डॉक्टर पूजा देवी तथा डॉक्टर राम जिवारी को। 2020 के लिए मिला था डॉक्टर पवन कुमार और सतीश खुराना को, जबकि 2021 के लिए मिला था डॉक्टर कल्पना नागपाल को। और दोस्तों यह पुरस्कार 40 वर्ष की आयु से नीचे के व्यक्तियों को दिया जाता है और इसमें दोस्तों 1 लाख रुपए की राशि दी जाती है। और जबकि बात करें हरियाणा विज्ञान रत्न पुरस्कार की, 2019 के लिए मिला था दोस्तों प्रोफेसर नीरज जैन तथा प्रोफेसर मुकेश जैन को, जबकि 2020 के लिए मिला था डॉक्टर मोतीलाल मदान और डॉक्टर सुशीला मान को। और 2021 के लिए मिला था डॉक्टर चेतन प्रकाश कौशिक को तथा डॉक्टर इलोरा सैन को दोस्तों। और इसके तहत यह 40 वर्ष की आयु के ऊपर के व्यक्तियों को दिया जाता है। दोस्तों अगर आपको जनवरी 2022 से जून 2022 या फिर जनवरी 2021 से जून 2022 तक 18 महीने की haryana current affair की Pdf फाइल चाहिए तो इस नंबर पर आपको व्हाट्सएप मैसेज करना है, आपको Pdf फाइल मिल जाएगी। और इसमें 4 लाख रुपए की राशि दी जाती है। दोस्तों आपको सभी के नाम नोट कर लेने, नेक्स्ट एग्जाम में 100% आ सकते हैं। नेक्स्ट है, हरियाणा में कहां से कहां तक देश का तीसरा सबसे लंबा एक्सप्रेसवे बनाया गया है? तो एक्सप्रेसवे बनाया गया दोस्तों option C Ambala to Narnaul के बीच में। अब जान लेते इसके बारे में डिटेल से।
Ambala Narnaul trans Haryana expressway Narnaul से अंबाला के इस्माइलाबाद तक बनाया गया है। इसकी लंबाई दोस्तों दो सौ सत्ताईस किलोमीटर है और यह देश का तीसरा सबसे लंबा एक्सप्रेसवे बन गया है। यह एक्सप्रेसवे प्रदेश के दोस्तों महेंद्रगढ़, चरखी दादरी, भिवानी, रोहतक, जींद, करनाल, कैथल व कुरुक्षेत्र यानी कि प्रदेश के आठ जिलों से गुजरेगा दोस्तों। और दोस्तों आप इन चित्र में देख सकते हैं आठ जिलों से गुजरेगा, आपको नोट कर लेने सभी जिलों को। अब जिक्र हुआ था दोस्तों एक्सप्रेसवे का, तो इनसे मिलते जुलते कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ लेते हैं। द्वारका एक्सप्रेसवे गुरुग्राम से दिल्ली के बीच में बनाया गया है। यह देश का पहला एलिवेटेड अर्बन एक्सप्रेसवे होगा दोस्तों। और पूर्वी हरियाणा को पश्चिमी हरियाणा से जोड़ने के लिए डबवाली टू पानीपत एक्सप्रेसवे भी बनाया जाएगा। और हरियाणा प्रदेश के ईस्ट हिस्से को वेस्ट के साथ कनेक्ट करने के लिए हिसार टू रेवाड़ी एक्सप्रेसवे भी बनाया जाएगा। नेक्स्ट है, हरियाणा के खिलाड़ी साक्षी मलिक ने ट्यूनेशिया में आयोजित विश्व रैंकिंग सीरीज कुश्ती टूर्नामेंट में कौन सा पदक जीता है? तो इसमें दोस्तों साक्षी मलिक ने ऑप्शन सी कांस्य पदक जीता है। अब जान लेते इसके बारे में। ट्यूनेशिया में आयोजित विश्व रैंकिंग सीरीज कुश्ती टूर्नामेंट में सरिता मोर ने दोस्तों गोल्ड मेडल, जबकि साक्षी मलिक ने कांस्य पदक जीता है। और इस चैंपियनशिप में मनीषा, निशा और बिपाशा ने रजत पदक जीता है। और दोस्तों बात करें अगर सरिता मोर की, तो दोस्तों सोनीपत से बिलोंग करती है और इनको सोनीपत जिले की बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के तहत ब्रांड एम्बेसडर भी बनाए गए हैं। अब साक्षी मलिक के बारे में जान लेते हैं। साक्षी मलिक का जन्म हुआ था तीन सितंबर उन्नीस सौ बानवे को रोहतक के मोखरा गांव में। ओलंपिक 2016 में कांस्य पदक जीत चुकी कुश्ती में और 2018 राष्ट्रमंडल खेल में भी कांस्य पदक जीता था। 2016 में दोस्तों पद्मश्री अवार्ड भी मिल चुका है और पद्मश्री अवार्ड जीतने वाली राज्य की प्रथम महिला खिलाड़ी बनी थी साक्षी मलिक। और राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड जीतने वाली प्रथम महिला खिलाड़ी बनी थी दोस्तों, आपको ये भी नोट कर लेने हैं, यहाँ पर महिला खिलाड़ी की बात हो रही है। और हाल ही में साक्षी मलिक ने अलमाटी में हुई U W W ranking series स्पर्धा 2022 में गोल्ड मेडल जीता दोस्तों, आपको ये नोट कर लेना है। क्वेश्चन नंबर चार है, हरियाणा के किस संस्थान को नानाजी देशमुख अवार्ड मिला है? तो यह अवार्ड मिला दोस्तों ऑप्शन ए भारतीय गेहूं एवं जौ अनुसंधान संस्थान को यह नानाजी देशमुख अवार्ड मिला है। अब जान लेते इसके बारे में। भारतीय गेहूं एवं जौ अनुसंधान संस्थान करनाल को नानाजी देशमुख अवार्ड मिला है। इस संस्थान के निदेशक डॉक्टर ज्ञानेंद्र प्रताप सिंह को भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के स्थापना दिवस पर केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने इन्हें यह अवार्ड प्रदान किया है। अब दोस्तों जिक्र हुआ था संस्थान का, तो इनसे मिलते जुलते कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ लेते हैं। केंद्रीय बायो शोध संस्थान दोस्तों उन्नीस सौ पिचासी में हिसार में स्थापित किया गया था। राष्ट्रीय पशु अनुसंधान केंद्र उन्नीस सौ छियासी में हिसार में स्थापित किया गया था। राष्ट्रीय ब्रेन एवं मस्तिष्क अनुसंधान केंद्र दोस्तों उन्नीस सौ सतानवे में मानेसर में स्थापित किया गया था।
और भारतीय गेहूं एवं जौ अनुसंधान संस्थान दोस्तों करनाल में है, उन्नीस सौ उनहत्तर में स्थापित किया गया था। और राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान करनाल में उन्नीस सौ पचपन में स्थापित किया गया था। क्वेश्चन नंबर पाँच है, हरियाणा का कौन सा व्यक्ति माउंट यूनम चोटी पर फतह करने वाला सबसे उम्रदराज व्यक्ति बन गया है? तो उसका नाम है दोस्तों ऑप्शन डी रमन चंद्र सूद ऐसा करने वाले देश के सबसे उम्रदराज व्यक्ति बन गए हैं। अब पढ़ लेते हैं इनके बारे में। पंचकूला के रहने वाले सत्तर वर्षीय रमन चंद्र सूद छह हजार एक सौ ग्यारह मीटर ऊंची माउंट यूनम चोटी पर फतेह हासिल कर चुके हैं और उनकी इस उपलब्धि के साथ ही वे इस चोटी पर चढ़ने वाले सबसे उम्रदराज व्यक्ति बन गए हैं। अब दोस्तों जिक्र हुआ था चोटी या पर्वत का, तो इनसे मिलते जुलते कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ लेते हैं। हाल ही में सोनीपत के नीतीश दहिया ने माउंट एवरेस्ट को फतेह किया है और हाल ही में रेवाड़ी जिले के नरेंद्र यादव ने भी दोस्तों माउंट एवरेस्ट को फतेह किया है। अब हमने दोस्तों जो भी पढ़ा उसका फटाफट से रिवीजन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा के किस महिला को पंजाब राव देशमुख उत्कृष्ट महिला वैज्ञानिक पुरस्कार मिला है? तो सुशीला मान को मिला है। नेक्स्ट है, हरियाणा में कहां से कहां तक देश का तीसरा सबसे लंबा एक्सप्रेसवे बनाया जाएगा दोस्तों? तो अम्बाला टू नारनौल के बीच में बनाया जाएगा और देश का तीसरा सबसे लंबा एक्सप्रेसवे होगा। नेक्स्ट है, हरियाणा की खिलाड़ी साक्षी मलिक ने टूनेशिया में आयोजित विश्व रैंकिंग सीरीज कुश्ती टूर्नामेंट में कौन सा पदक जीता है? तो इसमें दोस्तों कैसे पदक जीता है। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस संस्थान को नानाजी देशमुख अवार्ड मिला है? तो अवार्ड मिला है भारतीय गेहूं और जौ अनुसंधान संस्थान करनाल को। अगर दोस्तों आपको जनवरी टू जून 2022 या जनवरी 2021 से लेकर जून 2022 तक 18 महीने के haryana current affair की Pdf फाइल चाहिए तो नीचे लिंक दिया वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, आपको Pdf फाइल मिल जाएगी विद इंपॉर्टेंट और एक्स्ट्रा फैक्ट जैसे हम डेली करते हैं। नेक्स्ट है, हरियाणा का कौन सा व्यक्ति माउंट यूनम चोटी पर फतेह करने वाला सबसे उम्रदराज व्यक्ति बन गया है? तो रमन चंद्र सूद। अब साथ ही साथ हरियाणा जीके का रिवीजन या टेस्ट भी कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, राज्य में centre of excellence for vegetable कहाँ पर स्थित है? तो घरौंडा करनाल में दोस्तों 2011 में स्थापित किया गया था। नेक्स्ट है, किसे इंदिरा गांधी नहर भी कहा जाता है? तो लोहरी उत्थान योजना को। नेक्स्ट है, राज्य के भिवानी जिले में सघन पशु विकास परियोजना कब आरंभ की गई थी? उन्नीस सौ बहत्तर में। नेक्स्ट है, Haryana power generation corporation limited की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ सतानवे में। नेक्स्ट है, कुरुक्षेत्र जिले की शाहबाद सरकारी चीनी मिल कब स्थापित हुई थी? उन्नीस सौ चौरासी पिचासी में। नेक्स्ट है, भिवानी में टेक्सटाइल मिल की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ सैंतीस में। नेक्स्ट है, हरियाणा सरकार द्वारा यात्री परिवहन का संपूर्ण राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? उन्नीस सौ बहत्तर में। नेक्स्ट है, जैन नामक समाचार पत्र कब और किसके द्वारा निकाला गया था? उन्नीस सौ पिचासी में जियालाल जैन के द्वारा।
नेक्स्ट है, हरियाणा के एकमात्र दूरदर्शन केंद्र हिसार का उद्घाटन कब किया गया था? एक नवंबर 2002 को सुषमा स्वराज के द्वारा। नेक्स्ट है, सूरजपुर किस उद्योग हेतु प्रसिद्ध है? तो सीमेंट के लिए दोस्तों ये पंचकूला पिंजौर में था। अब साथ ही साथ पिछली और पुरानी हरियाणा करंट अफेयर का रिवीजन भी कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा राज्य का नया मुख्य सचिव किसे नियुक्त किया गया है? तो संजीव कौशल को दोस्तों, और हरियाणा के पैंतीसवें मुख्य सचिव बने हैं। इनसे पहले मुख्य सचिव कौन थे दोस्तों? तो विजयवर्धन थे चौंतीसवें। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस साहित्यकार को उत्तर प्रदेश ने बाल साहित्य भारती सम्मान से सम्मानित किया है? तो सम्मान मिला दोस्तों घमंडीलाल अग्रवाल को। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस नगर निगम ने my ward my responsibility award की शुरुआत की है? तो इसकी शुरुआत की गई यमुनानगर नगर निगम के द्वारा। नेक्स्ट है, हरियाणा सरकार ने राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड का चेयरमैन किसे नियुक्त किया था हाल ही में? तो पी राघवेंद्र राव को। और इस बोर्ड की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? उन्नीस सौ चौहत्तर में। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस महिला को तिलका मांझी राष्ट्रीय सम्मान मिला है? तो वीना कुमारी को मिला है। नेक्स्ट है, हरियाणा राज्य के कितने स्टेट और नेशनल हाईवे पर स्थित बिजली घरों में ई चार्जिंग स्टेशन स्थापित किए जाएंगे? तो सबसे पहले 580 बिजली घरों में ई चार्जिंग स्टेशन स्थापित किए जाएंगे। नेक्स्ट है, हरियाणा ग्रंथ अकादमी के किस पूर्व उपाध्यक्ष को पंकज अकादमी अवार्ड मिला है? तो कमलेश भारती को दोस्तों पंजाब साहित्य अकादमी के द्वारा ये दिया गया है। नेक्स्ट है, हरियाणा सरकार किसान क्रेडिट कार्ड की तर्ज पर अब कौन से कार्ड बनाएगी? तो मत्स्य किसान क्रेडिट कार्ड भी बनाए जाएंगे। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव 2021 के शिल्प और सरस मेले का उद्घाटन शुभारंभ किसने किया था? तो कंवरपाल गुर्जर ने दोस्तों। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस जिले में तांबा खनिजों के लिए सर्वेक्षण किया गया था? तो हाल ही में रेवाड़ी में किया गया था। अब साथ ही साथ कल वाली हरियाणा करंट अफेयर का रिवीजन भी कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा के किस व्यक्ति को इंडो ग्लोबल एजुकेशन अवार्ड मिला है? तो अवार्ड मिला दोस्तों पवन कुमार को। नेक्स्ट है, हरियाणा राज्य solar and wind energy plant लगाने वाला देश का कौन सा राज्य बनेगा? तो ऐसा करने वाला देश का तीसरा राज्य बनेगा। नेक्स्ट है, पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने हरियाणा के किस जिले से संबंध रखने वाली गुरप्रीत कौर से शादी की है? तो कुरुक्षेत्र के पिहोवा से संबंध रखती दोस्तों ये। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस जिले की Chetika Sharma world record of excellence अपने नाम कर चुकी है? तो भिवानी से बिलोंग करती है चेतिका शर्मा। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस जिले में लाला खेमचंद चरती लाल गोयल राजकीय आयुर्वेद औषधालय बनाया गया है? तो सोनीपत में बनाया गया दोस्तों। लास्ट वीडियो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, हरियाणा सरकार ने चिराग योजना किसके लिए शुरू की है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, बच्चों और विद्यार्थियों के लिए इस योजना को शुरू किया दोस्तों। इससे पहले एक सौ चौंतीस ए के तहत गरीब बच्चों का प्राइवेट स्कूलों में एडमिशन होता था, लेकिन अब चिराग योजना के तहत दोस्तों गरीब बच्चों का प्राइवेट स्कूलों या अच्छे स्कूलों में एडमिशन होगा।
आज के लिए आपका क्वेश्चन है, हरियाणा राज्य में सिंगल यूज प्लास्टिक पर प्रतिबंध के लिए citizen mobile app for complaint management system को किसने लॉन्च किया दोस्तों? और प्लास्टिक पर हरियाणा में प्रतिबंध पूर्ण रूप से कब से लागू हो चुका है? और दोस्तों जिसने भी इस ऐप को लॉन्च किया वे कहाँ से मंत्री दोस्तों, उनका चुनाव क्षेत्र कहाँ से, आपको भी कमेंट करना है। और उनके पास दोस्तों विभाग कौन से, आपको भी कमेंट करना है। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जो कर देना। और वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच। दोस्तों अगर आपको जनवरी 2022 से जून 2022 या फिर जनवरी 2021 से जून 2022 तक 18 महीने की haryana current affair की Pdf फाइल चाहिए तो इस नंबर पर आपको व्हाट्सएप मैसेज करना है, आपको Pdf फाइल मिल जाएगी।